दोस्तों, इंडिया के लिए एक बुरी खबर आ चुकी है, गवर्नमेंट के लिए एक बुरी खबर आ चुकी है, क्योंकि यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड था कि ऐसा कुछ इम्पैक्ट फरवरी में देखने को मिलेगा, तो डेटा आ चुका है। रेड सी के जो क्राइसिस थे वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट तो करने वाले ही थे, ये हमें पहले से पता था, बट ये लॉन्गर पीरियड के लिए भी इम्पैक्ट कर सकते हैं अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो इंडिया के लिए कितना बड़ा झटका लगा है और टोटल देखिएगा यहाँ पे इंडिया को क्या पर्टिकुलर लॉस हुआ है, जानेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। नेक्स्ट वीक काफ़ी वोलेटाइल होने वाला है आफ्टर दिस अपडेट। तो अगर आप देखेंगे रेड सी क्राइसिस के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एक्सपोर्ट ग्रोथ है वो जनवरी में कम हो गई है और ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है क्योंकि रेड सी की टेंशन अभी भी सॉल्व नहीं हुई है। और मैं आपको एक्चुअल देखिएगा यहाँ पे बताऊंगा कि कितना एक्सपोर्ट कम हुआ है और उससे काइंड ऑफ एस्टिमेटेड लॉस क्या है इंडिया के लिए। तो एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे तो समझ सकते हैं आप कि पूरी तरीके से ये जो डेटा है ये पूरा ऑफिशियल डेटा आया है, पूरा ऑफिशियल डेटा। अगर आप देखेंगे कॉमर्स सेक्रेटरी देखिएगा यहाँ से स्टेटमेंट दे रहे हैं आप, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Indian export could have registered higher growth in January, यानी कि यहाँ पे इंडियन एक्सपोर्ट में और हायर ग्रोथ देखने को मिलती, but if the crisis in the Red Sea hadn't disrupted trade by forcing freight companies to take the longer route. तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से जो प्रॉब्लम आई है वो शिपिंग कंपनीज के चेंजेस के वजह से आई हैं, रीरूटिंग के वजह से आई हैं, और अगर आप देखेंगे फ्रेट ऑफ चार्जेस के वजह से भी आई हैं, जिसमें अगर आप देखेंगे अफ्रीका टू रीच वेस्ट, आप समझ सकते हैं अब अफ्रीका से होकर यहाँ पे वेस्टर्न नेशंस में जाना पड़ा है, यूरोपियन नेशंस में जाना पड़ा है, जिस वजह से यहाँ पे आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है और जो शॉर्ट रूट था वो यहाँ पे पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो चुका है। It is not like there has been no impact. It is possible that our export growth could have been higher without the Red Sea situation. तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीके से ये जो प्रॉब्लम है वो बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। अब इम्पैक्ट कितना है ये यहाँ पे जान लेते हैं।
तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पूरी तरीके से इंडिया का जो मर्चेंडाइज ट्रेड डेफिसिट आया है वो नैरो होके हो गया है सत्रह बिलियन डॉलर से भी थोड़ा ज़्यादा। अगर आप देखेंगे साढ़े सत्रह बिलियन डॉलर के आसपास जनवरी में ट्रेड डेफिसिट देखने को मिल रहा है आपको। और अगर आप देखेंगे इसमें तीन परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जंप देखने को मिल रहा है, जबकि क्राइसिस अभी भी देखने को मिल रहा है। बट सबसे बड़ी बात क्या है, इसमें यहाँ पे जो फॉल आया है, जो फॉल आया है वो आपको यहाँ पे देखना चाहिए, वो चार परसेंट का फॉल है। क्योंकि इंडिया का देखिएगा export in the first month of 2024 वो आया है 36.92 बिलियन, ठीक है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे पिछले साल के कंपैरिजन में, जनवरी 2023 के कंपैरिजन में तो ये बढ़ा है, आपको देखने को मिल रहा है तीन प्रतिशत तक। बट दिसंबर में यही था अड़तीस पॉइंट फोर फाइव बिलियन, आप देख सकते हो अड़तीस पॉइंट फोर फाइव बिलियन, जो कि अब कम होके अगर आप देखेंगे तो दो बिलियन डॉलर के आसपास का लॉस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है दिसंबर के कंपैरिजन में। एज पर द अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो क्राइसिस चल रहे हैं रेड सी के, और ये अभी तक भी कहीं से रिजॉल्व नहीं हुए, ये सबसे बड़ी टेंशन की बात है। क्योंकि अब इसमें देखिएगा इन्वॉल्व हो रहा है चाइना और रशिया। रशिया और चाइना ने लगातार काउंटर फाइट करी है कल रात में, यहाँ पे काउंटर अटैक करा है यूएस और यूके के बीच में, जो देखिएगा यमन पे यहाँ पे उन्होंने स्ट्राइक करी है। और इस पे आप पूरी देखिएगा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो आप देख सकते हैं रशिया और चाइना ने कहा है the United State Britain illegally attacking the military site use by the Yemen Houthis. तो अगर आप देखेंगे इलीगल कहा है जो भी अटैक कर रहा है यूएस और यूके, तो आप समझ सकते हैं ये चारों सुपर पावर्स हैं और दो सुपर पावर देखिएगा सपोर्ट में है हुतीस के और दो सुपर पावर अगेंस्ट में हैं। तो आप समझ सकते हैं ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाली है, इवन और बढ़ने वाली है। तो आप समझ सकते हैं कि इसका इम्पैक्ट जल्द देखने को मिलेगा। और इसके बाद यूएस और यूके ने कहा है कि हमने सेल्फ डिफेंस में ऐसा एक्शन लिया है, लेकिन आप समझ सकते हैं ज़्यादा टाइम तक ये रूट्स अगर इंगेज रहेंगे तो आप समझ सकते हैं कि फ्रेट भी बढ़ेगा, पैसा भी बढ़ेगा और भी चीज़ें आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगी। तो आने वाले दिनों के लिए थोड़ा डिस्टर्बिंग एलिमेंट ये हो जाएगा, कॉशियस रहिएगा अगर यहाँ से कोई भी प्रोग्रेस सैटरडे संडे में होती है तो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.